दोस्तों सबसे पहले teachers को अपने teachment app में अपने class को open कर लेना है और उपर options पर scroll करते हुए यहाँ पर study materials पर आ जाना है इसके बाद दोस्तों add document पर click कर देना है और यहाँ पर दोस्तों आप अपने study materials का title भी यहाँ पर डाल सकते हैं कुछ इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पर अपने materials के बारे में description भी डाल सकते हैं इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर add attachment पे click करके अपनी जो भी study materials की file है उसे यहाँ पर upload कर सकते हैं और finally save and create पे click कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर कुछ images को भी add कर सकते हैं अगर आपके पास images के रूप में कोई study material है तो उसे भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं अपने students के साथ share कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों अगर आप कोई YouTube videos को यहाँ पर share करना चाहते हैं अपने students के साथ तो आप वो भी कर सकते है यहाँ पर हमें add YouTube वीडियो पर click कर देना है यहाँ पर दोस्तों आप अपने material का title भी डाल सकते है कुछ इस तरह से मैं यहाँ पर अपने material का title डाल देता हूँ इसके बाद दोस्तों आप YouTube पर जाकर उस वीडियो का link यहाँ पर copy कर सकते है कुछ इस तरह से मैं YouTube पर जाकर अपने उस वीडियो का link जो है copy कर लेता हूँ और दोस्तों उस link को आपको यहाँ पर paste कर देना है इसके बाद दोस्तों अगर आप कुछ description डालना चाहते है उस वीडियो के बारे में तो आप यहाँ पर डाल सकते है कुछ इस तरह से मैं एक description डाल देता हूँ अपने students के लिए और finally हमें save and create पर click कर देना है दोस्तों जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे धेर सारे study materials यहाँ पर आ गया है YouTube वीडियो आ गया है अपना document जो है वो भी upload हो गया है तो दोस्तों चलिए अब हम देख लेते हैं किस तरह से एक student जो है अपने teachment app में इन सारे study materials को देख सकता है उन्हें access कर पाता है दोस्तों सबसे पहले student को अपने teachment app में आ जाना है और अपने classroom को open कर लेना है इसके बाद दोस्तों उपर के options में यहाँ पर study material पे आ जाना है दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी teacher ने study material यहाँ पर share किया है वो यहाँ पर student को दिख रहा है दोस्तों हमें simply यहाँ पर इसे click कर देना है और वो study material जो है वो document जो है download हो जाएगा इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर यह भी देख सकते हैं कि जो भी YouTube वीडियो teacher ने share किया है वो भी हमें यहाँ पर दिख जाता है उसे student जो है यहाँ से देख सकता है तो दोस्तों कुछ इस तरह से students जो है अपने teachers के study materials को यहाँ से देख सकते हैं उन्हें access कर सकते हैं केमेंट बॉक्स में और सब्सक्राइब कीजिए अपने चैनल फंटेक टीचर को ताकि आप हमसे जुड़े रह सके हम आपसे connected रह पाएं तब तक दोस्तों मैं आपसे फिर सेक बार मिलता हूँ कुछ ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ एक ऐसे नए tutorial के साथ तिल देन दोस्तों be learning, start exploring and never stop growing जैहिन दोस्तों टीच मिट में assignment के tutorial के लिए आप इधर क्लिक करें और online examination के tutorial वीडियो के लिए आप इधर क्लिक कर सकते हैं